नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel S M R study point में। तो साथियों, कल आपको पता चल गया होगा कि HSSC की तरफ से एक नया नोटिस जारी कर दिया गया है, जिसके अंदर जो clerk के बच्चे रहते थे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उनको एक बार फिर से बुला लिया गया है। तो लगभग तीन चार पाँच महीने के बाद एक बार फिर से जो कैंडिडेट्स को बुलाने का क्या कारण है, कितने बच्चे रहते हैं जिनका अभी तक वेरिफिकेशन हुआ नहीं है, उनको कहाँ जाना है, ये सब क्वेश्चन बने हुए हैं। साथ में ही अब आगे क्या प्रोसीजर रहने वाले हैं रिजल्ट के बारे में, उस सब के बारे में ही इस वीडियो के अंदर बात होगी। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन कर लें, ताकि आपके लिए जो इम्पोर्टेंट वीडियो है वो ही मैं आपके लिए लाता हूँ, क्योंकि हर एक छोटी बात के ऊपर बेचैनी बढ़ाना वो हमारे से होता नहीं है। तो बिल्कुल आपके लिए जो सटीक जानकारी है वो हमारे चैनल पर प्रोवाइड की जाती है। तो दोस्तों, कल आपके लिए जो HSSC ने नोटिस डाल दिया था कि जो भी बच्चे रहते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उनको एक और मौका दिया जा रहा है और वो आपके जो तारीख दी गई है 25 और 27 तारीख को जा सकते हैं। तो अब क्या कारण रहा कि HSSC ने दोबारा बुला लिया है कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए? तो अगर हम पीछे जो रिजल्ट आया है डी ग्रुप का उसकी ही बात कर लें, तो उसके अंदर जुला जो आपका मई का मंथ था उसके अंदर कैंडिडेट्स को मौका दिया गया कि आप अगर एक साल के बाद भी अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है मेन लिस्ट वालों ने, तो अब भी आपके पास मौका है कि आप 10 जून तक ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर clerk के रिजल्ट को तो हम इसी अंदाज से देखें तो वहाँ पर तो उतना टाइम हुआ भी नहीं है, जबकि जो आपकी डी ग्रुप वेटिंग के अंदर जो कैंडिडेट्स इंतज़ार कर रहे थे उनको इंतज़ार को बढ़ाते हुए ये कह दिया गया कि जो मेन लिस्ट वाले ज्वाइन करना चाहते हैं वो 10 जून तक ज्वाइन कर लें। यानी कि HSSC की सीधी सीधा मंशा यहाँ पर यही है कि किसी भी तरह की कोर्ट केस और बाद में जो दिक्कत है वो नहीं आनी चाहिए, इसलिए वो मौका है वो आपको सही टाइम पर दे रही है। एक कारण यही है कि इन कैंडिडेट्स को बुला लिया गया है। दूसरा कि कितने बच्चे रहते हैं, तो मेरे अंदाज़ा यही है कि सात से बी आपका जो 20 जनवरी तक का टाइम था, उसके बाद में फरवरी के अंदर भी मौका दिया गया है कैंडिडेट्स को कि वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लें। तो बहुत ही कम आपका नंबर रहेगा जो कैंडिडेट्स रहते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। किसी कारण से कोई एग्ज़ाम का उनका इंटरव्यू वगैरह हो गया हो, कोई शेड्यूल हो एग्ज़ाम का, तो कोई ना गया हो, ये कारण है। नहीं तो आप ये मान के चलिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जिनको करवाना है वो करवा चुके हैं। तीसरी बात कि इसके अंदर मेंशन नहीं है कहाँ पर जाना है। तो यहाँ पर एक बात है कि जो other terms and condition are same as mentioned in earlier notice for scrutiny of documents, यानी कि जो कंडीशंस हैं, टर्म्स हैं, वो सेम रहने वाली हैं जो पिछले के अंदर थी। तो पिछली जो आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह हुई थी वो देवीलाल स्टेडियम के अंदर हुई थी। तो आप मेरे हिसाब से वही आपकी आ, सेम रहने वाली है जो आपका स्टेडियम है पंचकुला के अंदर, वहाँ पर आपकी वेरिफिकेशन करवा सकती है HSSC। हालांकि इसके अकॉर्डिंग जो ऑफिशियली एक और नोटिस भी आ सकता है कि जगह को लेकर कि कहाँ पर करवाना है, क्योंकि वो अच्छी तरह से इसके अंदर मेंशन नहीं है। तीसरा, रिजल्ट को लेकर बात कि अब रिजल्ट है वो कब आएगा, तो फाइनली प्रोसेस है वो चालू तो हुई है, नहीं तो ठंडे बस्ते में कहीं ना कहीं आ, मामला था, तो चालू हुई है। तो आप ये उम्मीद लगा सकते हैं कि आ, जब ये वेरिफिकेशन का काम है 25-27 तारीख को ख़त्म हो जाएगा। मैं आ, आप सही मान के चलिए कि बहुत ज़्यादा बच्चे नहीं रहते हैं जिनको verificationhssc करवाना है, तो वो काम भी ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए जहाँ तक पूरी संभावनाएं हैं। तो उम्मीद है कि आपका जो रिजल्ट का काम है वो मिड अगस्त तक हम मान के चले, जैसा कि कई जो बात हैं वो निकल के भी आई थी अगस्त के महीने तक के लिए, तो अब कहीं ना कहीं उस दिशा के अंदर काम करता हुआ HSSC दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों ये थी बात आपकी जो रीडॉक्यूमेंट verification है HSSC की तरफ से उसके बारे में। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। अपने और अपनी परिवार का ख्याल रखिए। तब तक के लिए मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट अपडेट्स के लिए। जय हिंद, जय भारत।